दोस्तों उत्राखन में कई त्योहार होते हैं फूल देई का एक ऐसा त्योहार है जिसको छोटे बच्चे मनाते हैं फूल देई का त्योहार चैत मास की संगरात्री के दिन मनाये जाता है इस दिन छोटे बच्चे सुबा उठकर नहा धोकर एक ठाली में चावर और फूल रखते हैं और घर घर जाकर फूलों को देहली में डालते हैं और नए साल की बधाई देते हैं बच्चे गीत भी गाते हैं और आसिरवाद देते हैं कहते हैं आपकी देहली फूलों से भरी और सबकी रक्षा करने वाली हो आपके घर में भंडार भरे रहें इस देहली को बार बार नमस्कार इस गीत को गाकर बच्चे लोगों के लिए सुखमाई जीवन की कामना करते हैं बच्चों को गुड़ और दक्षिना दी जाती है तब से पहले आप सभी नों को मेरा प्यार धरा नमस्कार और पैलाग आज चैत का महना लग गया है आज संग्रानतिक है और नया साल लग गया है आप सभी को नया साल की बहुत बहुत बदाई आज मैं आपके लिए एक कहानी लाई हूँ फूल देई का त्योहार क्यों मनाया जाता है कहानी सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें वो माओं की संस्कृति को बचाने का फ्यास करें एक राजा था और एक रानी थी उनकी एक बेटी थी राजा रानी की एक बेटी थी इसके लावा उनकी कोई भी संत्यान नहीं थी राजा को उनके दरवारी और रानी ने दूसरी शादी करने को कहा उन लोगों ने राजा से कहा यदि आप दूसरी शादी करेंगे तो आपको बेटा हो जाएगा जो आपका राज्य समालेगा लेकिन राजा ने साफ मना कर दिया राजा ने कहा मुझे अपनी बेटी पर पूरा विश्वास है वही मेरा राज समालेगी राजकुमारी बहुत सुन्दर थी वह सुन्दरता की मूर्थी थी साथ में राजकुमारी प्रकर्ती प्रेमी भी थी उसे पेड़ पूधे पसुपक्षी बहुत ही अच्छे लगते थी पूरे दिन वह बगीचे में रहती थी अपनी सहलियों के साथ खेलती रहती थी और पसु पक्षियों का गीच सुनती रहती थी और उनसे बाते करती रहती थी अपनी सहलियों के साथ मस्त रहती थी एक समय की बात है जब राजकुमारी अपनी सहलियों के साथ बगीचे में खेल रही थी तो अचानक बगीचे में गंदी बद्वू आने लगी राजकुमारी ने अपनी सहलियों से कहा मुझे बहुत गंदी बद्गु आ रही है मुझे चक्कर आ रहे हैं ऐसा कहकर राजकुमारी बेहोस हो गई जब राजा को पता लगा राजकुमारी बेहोस हो गई है तो राजा दोड़ा दोड़ा बगीचे में आया उसने राजकुमारी को होस में लाने का प्रयास किया लेकिन राजकुमारी होस में नहीं आई उसके बार राज्य में कई वैद बुलाए लेकिन सब असफल रहे लेकिन राजकुमारी को होस नहीं आई दो तिन सप्ता बीद गए लेकिन राजकुमारी को होस नहीं आया राणी ने राजा से कहा कुछ करो जिससे राजकुमारी होस में आ जाए नहीं तो हम इस राज्य का क्या करेंगे और रानी रोने लग गई रानी ने कहा तुम कुछ भी करो लेकिन मेरी बेटी को होस में लियाओ और जोर जोर से रोने लग गई राजा ने घोस्रा कर दी जो भी राजकुमारी के होस में लाएगा उसे आधार राज्य दे देगा साथ में राजकुमारी की साधी उस व्यक्ति से कर देगा दूसरे राज्य के कई वैद्धी बुलाए गए लेकिन राजकुमारी का होस नहीं आया इस तरह एक मेहना बीद किया और राजकुमारी बेवोसी रही एक दिन राजा अपने दरवार में उदास बैठा था तब ही एक द्वार पाल आया उसने बताया एक युवक बाहर दरवाजे पर आया है वह कह रहा है कि राजकुमारी को होस में ला सकता है राजा ने उससे कहा उस युवक को फटा फट दरवार में ले आओ वह युवक दरवार में आ गया जब राजा ने उस युवक को देखा तो वह उसे देखती ही रह गए वह बहुत ही सुन्दर था किसी राजकुमार की तरफ लग रहा था राजा ने उस युवक से पूछा क्या तुम राजकुमारी को होस में ला सकते हो तब युवक ने कहा हा मैं होस में ला सकता हूँ लेकिन आपने वैसा ही करना पड़ेगा जैसा मैं कहूंगा तब उस युवक ने राजा से कहा सबसे पहले आप एक चारपाई को बगीचिम में लगवा दिजे उस चारपाई में राजकुमारी को सुला दिजे राजा ने वैसा ही किया वह युवक राजकुमारी की चारपाई के पास बैट गया और बासुरी बजाने लग गया बासुरी की आवास सुनकर फूल खिल उठे पक्सी बोलने लग गयी चारू तरफ खुजबू फैलने लगी असु पक्सी गीत काने लग गये बासुरी की धुन सुनकर राजकुमारी को होस आ गया राजकुमारी ने अपने आखे खोल दी उठकर बैट गई उसने अपने माता पिता को देखा वो अपने माता पिता से बोली क्या मैं बगीचे में हूँ सब लोग खुस हो गए राजा रानी भीक बहुत खुस हो गए, प्रजा बहुत खुस हो गई, चारू तरफ खुसाली चागई, राजा रानी ने अपनी बेटी को बहुत प्यार किया इन सब के बीच राजा रानी उस युवक को आभार देना भोल गई अचानक राजा को उस युवक की याड आई राजा ने पूछा अरे वह युवक कहा गया तब सबने देखा वह युवक एक पेड़ के नीचे खड़ा था और धीरे धीरे हस रहा था राजा ने उसे अपने पास खुलाया और कहा अब तुम कहीं नी जाओगे हमारे राजे में ही रहोगे और राजी की देख भाल करोगे राजा ने कहा मैं तुम्हारी शादी राजकुमारी से कर दूँगा और तुम्हें अपना जमाई बनाऊंगा राजा ने उस युवक की शादी राजकुमारी से कर दी चारू और खुसाली चागी कहते हैं जिस दिन राजकुमारी की शादी थी उस दिन संग्रान्ती थी राजा ने यह गोस्टना कर दी सब लोग संग्रान्ति के दिन अपनी देली में फूल डालेंगे और चावर डालेंगे देली को फूलों से सजाएंगे इस दिन से उत्राकंड में फूल देई का त्योहार मनाये जाने लगया और लोग बड़ी खुसी खुसी इस दिन से नया साल मनाने लगे और सभी को आपस में बधाई देने लगे इसी दिन से उत्राकण में फूल दे का त्योहार मनाया जाता यारी नए साल मनाया जाता है अब मैं अपना वीडियो यहीं पर समाप्त करने वाली हूँ अगली वीडियो में एक नई जानकारी लेकर आऊंगी तब तक के लिए नमस्कार पहला चैनल को सब्सक्राइब कीजे और अधिक से अधिक शेयर कीजे